नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu consultant. हमारी जो सीरीज चल रही है वो है प्लॉट चयन से लेकर प्लॉट शुद्धि तक, प्लॉट शुद्धि से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृह प्रवेश तक। इस सीरीज़ में मैंने आपके लिए बहुत सारी वीडियो पहले बनाई है और आने वाले समय में मेरी और भी बहुत सारी वीडियो आ रही है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आप अपने घर को रेनोवेट करने जा रहे हैं या आपका घर बन रहा है और आज आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो आप अपने बनते हुए घर में vastushastra के अनुसार जितने पॉइंट सही कर सकते हैं आप वो सही करने की कोशिश ज़रूर करें, क्योंकि घर बार-बार नहीं बनते। घर बनाने के लिए बहुत सारा पैसा भी लगता है, बहुत सारी मेहनत भी लगती है और जीवन में मुश्किल से एक बार या दो बार ही घर बनते हैं, ना तो घर बार-बार बदले जाते हैं। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या बन रहा है तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि वीडियो में दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके अपने घर को सही ज़रूर कर सकते हैं। नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप अपने मैप को इस तरीके से डिज़ाइन करें ताकि आपका घर vastushastra के अनुरूप बन जाए, क्योंकि कभी भी जो भी पेड़ लगाया जाता है तो पेड़ तो बाद में बनता है, पहले तो वो एक पौधा होता है, उसकी जड़ें मजबूत होंगी तभी उस पेड़ की ग्रोथ अच्छी होगी, उसके ऊपर फल अच्छा आएगा। इसी प्रकार vastushastra के जो पंच तत्व है वो घर के अंदर अपने अपने सही स्थान पर होंगे, उनकी जड़ें मजबूत होंगी तो घर के अंदर हर प्रकार का सुख दे देंगी। तो आप vastushastra के नियमों का पालन जरूर करें, क्योंकि हमारा शरीर भी पंच तत्वों से मिलकर बना है और हमारी प्रकृति भी पंच तत्वों से मिलकर बनी है, और जो घर हम बनाने जा रहे हैं उस घर के अंदर भी पंच तत्व होते हैं। आज मैं आपको बताना चाहूँगा किचन के बारे में, यानी रसोई घर के बारे में। vastushastra के अनुसार घर की किस दिशा में रसोई बनानी चाहिए। vastushastra के अनुसार सबसे अच्छी दिशा रहती है SOUTH-EAST zone, यानी अग्नि तत्व का स्थान, आग्नेय कोण। रसोई, रसोई के अंदर खाना बनाया जाता है। सबसे ज़्यादा गर्मी रसोई के अंदर होती है, क्योंकि वहाँ पर जब खाना बनता है तो गैस जलती है, स्टोव जलता है और उसके कारण वो एरिया गर्म होता है और हर घर के अंदर तीनों टाइम का खाना बनाया जाता है। तो SOUTH-EAST zone अग्नि तत्व का स्थान है, तो हमें रसोई को अग्नि तत्व के स्थान पर बनाना चाहिए।
जब हम अपनी रसोई को, किचन को अग्नि तत्व के स्थान पर बनाएं तो उसमें ध्यान रखना है जो हमारी किचन की एंट्रेंस होनी चाहिए वो नॉर्थ से यानी उत्तर की तरफ से होनी चाहिए या पश्चिम की तरफ से होनी चाहिए। उत्तर की तरफ से होगी तो किचन हमारी साउथ की वॉल पर जाएगी और पश्चिम की तरफ से एंट्रेंस होगी तो किचन हमारी ईस्ट वॉल पर जाएगी। लेकिन पूरे घर के अंदर SOUTH-EAST जोन में, यानी जहां पर आप अपनी building बनाते हैं, building के SOUTH-EAST कॉर्नर में आपको अपनी रसोई, अपनी किचन बनानी है। उसकी एंट्रेंस नॉर्थ से भी कर सकते हैं और वेस्ट से भी कर सकते हैं। ये दोनों एंट्रेंस अच्छी रहती है। कभी भी साउथ से एंट्रेंस नहीं करनी चाहिए और ईस्ट से एंट्रेंस नहीं करनी चाहिए। जिस घर की रसोई किचन SOUTH-EAST में अग्नि तत्व के स्थान पर आ जाती है उस घर के अंदर हेल्थ भी हमेशा अच्छी रहती है और वेल्थ भी हमेशा अच्छी रहती है। आंधी आए तूफान आए, उस घर के अंदर तो पैसा आना ही है जिसकी किचन SOUTH-EAST जोन में आ जाती है, बन जाती है। कुछ घर ऐसे भी होते हैं किचन SOUTH-EAST में तो बन गई लेकिन उनको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते। अच्छे रिजल्ट क्यों नहीं मिलते? क्योंकि उनकी किचन के अंदर Vastu दोष बन जाता है। Vastu दोष कई प्रकार से बनता है। आप नोट कीजिएगा, अपने घर की किचन को चेक कीजिएगा। जो मिस्त्री होते हैं, जो पत्थर लगाने वाले मिस्त्री होते हैं, किचन को हमेशा ही बाहर के फर्श के लेवल से आधा इंच, पौना इंच, एक इंच के करीब नीचा कर देते हैं ताकि किचन का पानी बाहर लॉबी के अंदर ना आए। तो ऐसा करना vastushastra में Vastu दोष बन जाता है। दूसरा पॉइंट, कहाँ गलती करते हैं? किचन की जो स्लैब होती है, स्लैब के ऊपर ब्लैक कलर का स्टोन लगा देते हैं, जिसके कारण हमें अग्नि तत्व से जो बेनिफिट मिलना चाहिए, जो SOUTH-EAST में रसोई बनती है उससे जो बेनिफिट मिलना चाहिए वो बेनिफिट नहीं मिलता, क्योंकि ब्लैक कलर अग्नि तत्व को डिस्टर्ब करता है। अग्नि तत्व के स्थान पर काला रंग आ जाता है तो वो अग्नि तत्व को डिस्टर्ब करता है, तो उसके कारण घर के अंदर हेल्थ भी खराब होने के कारण बनते हैं और पैसे जाने के रास्ते भी बन जाते हैं। तीसरी गलती क्या करते हैं, आजकल पूरी किचन को ग्रे कलर या ब्लैक कलर की थीम में बना लेते हैं। ग्रे वाइट की थीम में बनाते हैं, ब्लैक वाइट की थीम में बनाते हैं, तो Vastu दोष बनता है, क्योंकि SOUTH-EAST जोन में कभी भी grey colour, black colour, blue colour नहीं आना चाहिए, वाइट कलर नहीं आना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, आपने अपनी किचन के अंदर SOUTH-EAST में आपकी किचन बनती है, सबसे पहले आप वहाँ पर light brown colour, natural teak colour, Wooden colour, pink colour, beige colour, peach colour, ये कलर आप अपनी किचन के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, फर्श का लेवल इक्वल होना चाहिए। स्लैब पर आप जो कलर स्कीम मैंने बताई है वो कलर स्कीम के स्टोन भी आ सकता है, आपका अपना फर्नीचर भी आ सकता है। ये तो हो गया हमारे सारे फर्नीचर की बात, फ्लोर की बात, स्लैब की बात। अब मैं आपको बताना चाहूँगा किचन के अंदर सिंक कहाँ लगाना चाहिए। किचन के अंदर सिंक हमेशा ही नॉर्थ वॉल पर बनाना चाहिए। यहाँ पर आपका सिंक आई, क्योंकि किचन के अंदर जो पानी का काम होता है वो नॉर्थ वॉल पर हो जाता है। गैस हमेशा ही, स्टोव हमेशा ही ईस्ट वॉल पर SOUTH-EAST कॉर्नर की ओर बनाना चाहिए, रखना चाहिए। गृहिणी का मुख खाना बनाते समय हमेशा ही ईस्ट की ओर, पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। फ्रिज आपको साउथ जोन में साउथ की दीवार के साथ रखना चाहिए। साउथ की दीवार के साथ स्पेस ना मिले तो आप वेस्ट की दीवार के साथ भी अपना फ्रिज रख सकते हैं। माइक्रोवेव, ओवन, मिक्सी आप साउथ की दीवार के साथ साउथ की स्लैब पर रख सकते हैं। आपके किचन के अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम हैं वो सारी साउथ वॉल पर आनी चाहिए। अब मेरे से कई बार कुछ लोग क्वेश्चन ऐसा भी करते हैं कि जब हमारी रसोई SOUTH-EAST में बनती है तो उसके साथ पानी भी आता है, यानी सिंक लगाया जाता है, वहाँ पर बर्तन धुलते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा जो सिंक लगाया गया है वो नॉर्थ वॉल पर लगाया गया है और सिंक के अंदर जो बर्तन धुलते हैं उसका पानी डायरेक्ट नाली के थ्रू बाहर निकल जाता है। आपका SOUTH-EAST का यानी किचन का फर्श गीला नहीं होता। कहाँ पर तकलीफ होती है? जहाँ पर बर्तन फर्श के ऊपर धुलते हैं उसको vastushastra में गलत माना गया है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि सिंक आपका रसोई के अंदर, किचन के अंदर नॉर्थ वॉल पर आता है तो सबसे बढ़िया है। कई बार ऐसी ऑप्शन होती है कि नॉर्थ वॉल पर सिंक नहीं आता, किचन का साइज छोटा होता है, तो किचन के NORTH-EAST में ईस्ट वॉल के साथ भी आप अपना सिंक लगा सकते हैं। जो बातें मैंने आपको किचन के बारे में बताया, रसोई के बारे में बताया, रसोई घर के SOUTH-EAST जोन में बनानी चाहिए और जो बातें मैंने आपको बताई है उन बातों का आप सावधानी पूर्वक ध्यान रखेंगे तो आपकी किचन vastushastra के अनुसार सही दिशा में बन जाएगी और सही बन जाएगी। मैं हमेशा ही अपनी वीडियो में Vastushastra के साथ साथ अपने अनुभव की ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देता हूँ। मेरे को Vastu विजिट करते हुए 24 साल हो गए हैं। आप भी अपनी किसी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का हमारे यहाँ से मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से Vastushastra के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने Vastushastra के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपके घर को Vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।